बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मायसेल्फ माहनूर फ़ातिमा। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। सबसे पहले हमने English के लेक्चर में पढ़ी थी आ, हमारे पास लिटरेचर टर्मिनोलॉजीज़ के हैं, जिनमें हमने डिफरेंट जो थी अपनी डेफिनेशन या डिफरेंट टर्म्स पढ़ी थी, like connotation, denotation, stanza, sonnet, foreseeing, prediction etcetera. आज हम अपने चैप्टर में पढ़ेंगे, आज हम आज के लेक्चर में देखेंगे कि Critical Analysis क्या है और क्रिटिकल या फिर Critical Analysis किसे कहते हैं। तो सबसे पहले हम इसके ऑब्जेक्टिव्स देखते हैं कि इसमें हमने क्या क्या पढ़ना है। तो हम इसमें पढ़ेंगे Critical Analysis क्या है, उसके स्टेप्स क्या हैं, पर्पस क्या है Critical Analysis का, करते कैसे हैं Critical Analysis, लिखते कैसे हैं Critical Analysis, और स्किल्स क्या क्या चाहिए होते हैं Critical Analysis के लिए, और आपने क्या क्या चीज़ें अवॉइड करनी होती हैं Critical Analysis लिखते हुए, और प्रोज एंड कॉन्स क्या होते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास Critical Analysis क्या है। Critical analysis involves deeply examining and interpreting a text, concept or work to gain a deeper understanding of its content and implication. Like for example, critical analysis आपके पास क्या है कि किसी भी जो आपके पास कोई कंसेप्ट है, कोई आइडिया है, कोई बात है, कोई सब्जेक्ट है, कोई ऐसे है, कोई भी चीज़ है, उसको आप कैसे एग्जामिन कर सकते हैं या किस तरह आप उसको इंटरप्रेट कर सकते हैं। जैसे कि कोई बात है उसमें से किस कितना डीपली आप किस चीज़ को समझ सकते हैं। डीपली समझने के लिए आपको क्या चाहिए होता है, आपको उसको प्रोज का पता हो, कॉन्स का पता हो, मतलब कि उसमें क्या फ़ायदा है, क्या नुकसान है, बात न्यूट्रल की जा रही है, बात को एग्जैजरेट किया जा रहा है, बात को कमतरी की तरफ लेके जा रहा है, किस तरफ पॉइंट को किस तरफ लेके जा रहे हैं। जब आप ये चीज़ें समझ लेते हैं ना, तो इसको हम कहते हैं Critical Analysis, कि इस इंसान का Critical Analysis अच्छा है, ये सिचुएशन को अंडरस्टैंड कर रहा है, ये समझ रहा है कि बात यहाँ पे इस तरह हो रही है, इस बात को इस तरह करना है, इस तरह लेके जाना है और इस तरह इसको छोड़ना है। So these all terms are included as critical analysis. It requires, इसके लिए आपको क्या चाहिए होता है, थॉटफुल, कि आप चीज़ों को समझें, ऑफ the underlying assumption, कि वो क्या बात कर रहा है, इसके बात करने के पीछे क्या मकसद है, ये क्यों आर्ग्यूमेंट कर रहा है, या ये आर्ग्यूमेंट कर रहा है तो क्या इसका कोई एविडेंस है, या फिर क्या ये वैलिड है, या ये सिग्निफिकेंट, क्या मतलब इस बात का करना ज़रूरी है, इस बात के होने ना होने से कोई फ़र्क पड़ता है। Critical Analysis सिंपल जुबान में ये है कि judgement of thing on the basis of evidence, कि जो बंदा जो बात कर रहा है अगर ये लॉजिकल है तो इसकी रीज़न कहाँ है, इसका हमारे पास एविडेंस कहाँ है, अगर नहीं है तो वो बात आपके लिए ना तो सिग्निफिकेंट है ना वैलिडेट है। तो ये आपके पास एनालिसिस है। लाइक प्रॉब्लम सॉल्विंग, प्रॉब्लम आपने कोई मसला हल करना हो तो आपको पहले उस मसले की जड़ तक जाना होता है। तो आप जड़ तक कैसे जाओगे, जब आप चीज़ों को क्रिटिकली ऑब्जर्व करोगे। जब क्रिटिकली ऑब्जर्व कैसे करोगे, जब आपके अपने अंदर क्रिटिकल थिंकिंग होगी, जब आपके अपने पास नॉलेज होगा। अगर आपके पास नॉलेज ही नहीं है तो आप किसी चीज़ को डीपली ऑब्जर्व ही नहीं कर सकते हो। कंसेप्ट मैपिंग से। कंसेप्ट मैपिंग आपके पास क्या होता है, आप आइडियाज़ को जोड़ते हो, इसने ये किया तो माइट ये रीज़न हो, शायद ये रीज़न हो, मतलब एक चीज़ से रिलेटेड सौ चीज़ें जहन में आती है। लाइक चलें आपकी नर्सिंग की एग्जांपल लेते हैं। जब नर्सिंग वर्ड बोला जाता है ना, हर चीज़ जहन में आती है। नर्स क्या आती है, नर्स का यूनिफॉर्म आता है, नर्स का बिहेवियर आता है, नर्स कैसे बात करती है, नर्स क्या क्या काम करती है, नर्स टीका किस तरह लगाती है, नर्स की और क्या, मतलब एक नर्सिंग वर्ड से आपके जहन में पूरा एक स्ट्रक्चर आ रहा होता है, उसे आप कंसेप्ट मैपिंग कहते हैं। हाइपोथेसाइजिंग, हाइपोथेसाइजिंग हमारे पास क्या है, making educated guesses based on prior knowledge और ऑब्जर्वेशन। फिर आप लगाते हो कि अच्छा पहले इस तरह की सिचुएशन थी तो इस तरह का रिस्पॉन्स था, अब इस तरह की सिचुएशन है तो इस तरह रिस्पॉन्स करना है। So this all things includively is called as critical analysis. अब इसके लिए टेक्निक्स होती हैं, इसकी बेसिक दो टेक्निक्स है, क्रिटिकली रीड और क्रिटिकल राइटिंग। क्रिटिकल रीड कैसे करते हो आप, एक चीज़ को डीप रीड कैसे कर सकते हो जब आप स्कीम करते हो, ये रीडिंग टेक्निक्स होती हैं आपकी। स्कीमिंग में क्या होता है कि आप चीज़, आप एक बंदा होता है वो चीज़ को पढ़ के उसका आपको वो है थीम बता देता है, मेन पॉइंट किस कहानी में ये है। लाइक आपने कोई मूवी देखी है तो आप बता देते हो मूवी चलती है ढाई घंटे और आप दस मिनट में स्टोरी खत्म कर देते हो। वो जब आप दस मिनट में स्टोरी खत्म करते हो उसे कहते हैं स्कीमिंग, कि मेन पॉइंट बता देना। स्कैनिंग क्या होता है, स्कैनिंग होता है चीज़ों को हाईलाइट करना। लाइक यहाँ पे कंसेप्ट इंपॉर्टेंट वर्ड है तो मैं इसके नीचे लाइन लगा दूँ या हाईलाइट कर दूँ, एग्जामिन इंपॉर्टेंट है, फिर यहाँ से थॉटफुल एग्जामिनेशन इंपॉर्टेंट है, तो आप मेन चीज़ों को जो हाईलाइट करते हो उसे स्कैनिंग कहते हैं। एनालिटिकल रीडिंग किसे कहते हैं, एनालिटिकल रीडिंग आर्ग्यूमेंट्स, आर्ग्यूमेंट्स हो क्यों रहे हैं, इसका एविडेंस है नहीं है, क्या ये वैलिड है, क्या ये इंपॉर्टेंट है, ये सारी चीज़ें आपके पास क्या है, ये क्रिटिकल रीडिंग है। एक्सटेंसिव रीडिंग क्या है, थॉट और डीप रीडिंग, मतलब आप थोरोली एक चीज़ को पढ़ रहे हो, उनको कंप्लीटली पढ़ रहे हो, ए से लेकर जेड तक आपने A for apple, A for aeroplane, A for everything, जो जो चीज़ें हो सकती हैं आप वो सब पढ़ रहे हो, उसको आप क्या कहते हो, analytic extensive reading. Critical writing क्या है, क्रिटिकल राइटिंग होती है क्रिएटिव और कंप्रीहेंसिव राइटिंग। आप क्रिएटिवली कैसे चीज़ें कर सकते हो, done by the help of reading techniques. कैसे करोगे, जब आप कोहेजन कोहेरेंस देखोगे। क्रिटिकली चीज़ों को कैसे लिखोगे, कोहेजन कोहेरेंस में आप लोगों को ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि कोहेजन होती है एडहीजन, चीज़ों को जोड़ना, कोहेरेंस होती है फ्लो। जब तक आपके लिखे हुए पैराग्राफ में, आपके लिखे हुए ऐसे में फ्लो नहीं होगा, सेंटेंस मेकिंग नहीं होगी, तो वो आपका क्रिटिकल राइटिंग नहीं होगी। जैसे एक डेफिनेशन है तो इसमें वर्ड्स प्रॉपर लिखे हुए हैं, उसका सेंटेंस प्रॉपर है, तो वो क्या है, क्रिटिकल राइटिंग है। अब क्रिटिकल राइटिंग के स्टेप्स क्या हैं, थोरोली रीड करना है। थोरोली रीड कैसे करना है, उसके सोर्स देखने हैं, उसमें वीकनेस देखनी है, स्ट्रेंथ देखनी है, प्रोज एंड कॉन्स देखने हैं, क्या अच्छा है क्या बुरा है, उसमें क्वेश्चंस देखने हैं, क्या क्या पूछा गया, किन किन आइडियाज़ को चैलेंज किया गया, किन चीज़ों को कंपेयर किया गया और किन चीज़ों को कंट्रास्ट। ये होती है थोरोली रीडिंग। फिर आप एक टॉपिक चूज करते हो, फिर उसके बाद उस टॉपिक में आप टॉपिक फिर इन चीज़ों को ऑब्जर्व करते हो, आप देखते हो कि मैंने कौन सी एग्जांपल देनी है। आपने ऐसे पढ़ा एक इस्लाम एंड रिसर्च पे, ठीक है, इस्लाम और रिसर्च में क्या है, लेकिन आपको उसको पढ़ने के बाद पता आपको एक नया टॉपिक मिल जाता है कि रिलीजन एंड साइंस क्या है।
तो आपने अपने टॉपिक का नाम क्या करते हो, रिलीजन एंड साइंस रख देते हो। टॉपिक आपने पढ़ा इस्लाम एंड रिसर्च, लेकिन आपको उसको पढ़ के लगा कि रिलीजन और साइंस भी एक टॉपिक है, तो आप अपना टॉपिक चूज करते हो, अपना एक राइटिंग लिखते हो, फिर उस पर इंट्रोडक्शन लिखते हो कि इस्लाम क्या है, रिलीजन क्या है, आपका पास आपके पास रिलीजन क्या है, आपके पास साइंस क्या है, साइंस ने क्या किया है, रिलीजन क्या कहता है, तो आप इन चीज़ों को लिखते हो। फिर आप उनमें ऑर्गेनाइज करते हो कि पहले अगर इस्लाम है तो इस्लाम की आप सारी वो लिखते हो, अगर फिर उसके बाद साइंस है तो साइंस के बारे में सारा कुछ लिखते हो, फिर उनमें कोहेजन और कोहेरेंस करते हो, ग्रामर को देखते हो, फिर उसका आपने कोहेरेंस फ्लो मेंटेन करना है, फिर उसके बाद एविडेंस लिखने हैं कि अगर कुरान पाक में लिखा हुआ है कि इंसान को खून के लोथड़े से बनाया गया, तो आप उसको साइंटिफिकली एक एविडेंस देते हो कि येस it's proven कि इंसान को किस किस तरह वो किस चीज़ की वजह से उसको कहा गया है ये। फिर आप अपने टॉपिक पे लास्ट पैराग्राफ में समराइज करते हो, कंक्लूड कर देते हो कि ये पैराग्राफ इस तरह है और इसमें मैं ये ये लिख रहा हूँ। फिर आप उसको रिवाइज और प्रूफ रीड करते हो कि इसमें कोई ग्रामर की मिस्टेक तो नहीं है, ठीक है। पर्पस क्या है, इनके पर्पस क्या है क्रिटिकल थिंकिंग के या क्रिटिकल राइटिंग के, ये आपकी स्किल्स को इन्हेंस करती है, रिसर्च स्किल को, आपको और ज़्यादा चीज़ें ढूंढने में हेल्प आउट करती है, प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी बढ़ाती है, डिसीजन मेकिंग इंक्रीज करती है, आपके अंदर क्रिएटिविटी बढ़ाती है, आपके अंदर क्यूरियोसिटी बढ़ाती है कि मैंने और सीखना है और सीखना है, आपको क्लैरिटी देती है इश्यूज पे या जो चीज़ें चल रही हैं उन पे क्लैरिटी। जैसे न्यूज़पेपर आता है तो आप रोज़ पढ़ते हो, जिनको आदत है, क्यों? क्योंकि उनमें क्यूरियोसिटी होती है, वो अपने टॉपिक्स को अपने पॉइंट्स को क्लियर करना चाहते हैं। आपके अंदर ब्रॉडन होती है, डीपन कहते हैं ना, बड़ों के पास बड़ा नॉलेज होता है, बड़ों के पास हर चीज़ का हल होता है, बड़े ही हर चीज़ पे कोई ना कोई सबूत देते हैं। मैं पापा के आगे नहीं बोल पाती, पापा के पास हर चीज़ की रीजनिंग होती है, क्यों? क्योंकि उनके पास Critical Analysis होता है, उन्होंने चीज़ों को स्टडी कर करके अपने आप को डीपन और ब्रॉडन किया होता है। हेल्प टू डेवलप, आपको आर्ग्यूमेंट में हेल्प आउट, आर्ग्यूमेंट लड़ना लड़ाई नहीं, लाइक आप किसी मीटिंग में बैठे हैं, आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू रख रहे हैं, दूसरा कोई और पॉइंट ऑफ व्यू दे रहा है, आपके दो कलीग्स हैं, उनमें नर्सिंग एक अच्छा फील्ड है, नर्सिंग नहीं है, आप अच्छा कहोगे, आपके पास डिफरेंट आर्ग्यूमेंट्स के एविडेंस है, उसके वो अच्छा नहीं कह रहे, उसके पास डिफरेंट आर्ग्यूमेंट्स हैं। तो ये होता है कि आपको आर्ग्यूमेंट डेवलप करने में, आपको बात करने में सिखाता है, आपको चीज़ों को एवेल्युएट करना सिखाता है कि जो ऑलरेडी एग्जिस्ट है उनमें क्या कमी है, अब क्या चेंजेस होनी चाहिए। आपको कोडिफाइड नई चीज़ें प्रोड्यूस करने में, उन नॉलेज को ट्रांसमिट करने में, आइडियाज़ को रेन्यूवेट, डिस्कवर, इन्वेंशन में हेल्प आउट करता है, आपके नॉलेज को बढ़ाता है। ये सब इसके पर्पसेस हैं कि ये क्या-क्या फ़ायदा आपको देता है। आप कैसे कर सकते हैं Critical Analysis? Critical Analysis करने के लिए आपको कुछ स्टेप्स चाहिए होते हैं। वो बेसिक स्टेप्स आपके पास हैं, डिस्क्रिप्शन, डिस्क्रिप्शन, डिटेल, एनालिसिस, आपको पढ़ना आना चाहिए इसमें क्या सही है, क्या गलत है, क्यों है, किस लिए है, इंटरप्रेट, आपका इसमें क्या का, आपके काम की चीज़ इसमें क्या, वैल्यूएशन, इससे मुझे क्या फ़ायदा हो रहा है। आप एनालाइज करते हो, आप इन्फर, इन्फर होता है कि कंक्लूजन कि आपको क्या वैल्यूएशन करते हो, इन्फर और वैल्यूएशन आप में आपस में मिलते जुलते हैं कि इससे क्या मतलब निकला और मेरे मकसद का क्या मतलब है। फिर इंटरप्रेट करते हो और फिर जनरेट करते हो और फिर अपना एविडेंस बनाते हो। डिस्क्रिप्शन, हु, कौन है, क्या है, कि कहाँ है, कब से है, वाई किस लिए है, कैसे है, सो what, इससे क्या हुआ है, इससे क्या फ़ायदा, आगे क्या होगा, ये सब चीज़ें आपको Critical Analysis में हेल्प आउट करती हैं। आपके जहन में ये चीज़ें चल रही होती हैं, नॉलेज आपको पहले उसके बारे में नॉलेज होता है, फिर आप उस नॉलेज को अंडरस्टैंड करते हो, फिर उसको अप्लाई करते हो, फिर उसको देखते हो इसका क्या फ़ायदा है, कहाँ फ़ायदा है, कैसे फ़ायदा है, क्यों फ़ायदा है, फिर उसे आप अपनी नई चीज़ें जनरेट करते हो और फिर उसको जो है आप यूटिलाइज करते हो कि इससे क्या क्या बेनिफिट हो सकते हैं। ये चीज़ें ये चीज़ें आप लिख के नहीं कर रहे होते, ये आपके जहन में चल रही होती हैं। फिर उसके बाद आप करते हो कैसे लिखते हैं Critical Analysis, इंट्रोडक्शन लिखना है। इंट्रोडक्शन में क्या लिखोगे, जो मैंने आपको पहले बताया सब्जेक्ट your analysis के आपका टॉपिक में लिखोगे, फिर उसका पर्पस बताओगे, फिर उसको स्पेसिफाई करोगे आप क्यों ये लिख रहे हो, उसके लिए मटीरियल इकट्ठा करोगे। समरी में आप लोग क्या करोगे, आप अपनी जो है स्टोरी का एज it is copy नहीं करोगे, उसके अंदर अपने आइडियाज मिक्स करोगे। एनालिसिस में क्या करोगे, आप अपने ओपिनियंस को इन्फ्लुएंस करोगे, एनाल कि क्या है, क्यों है, किस लिए है, आप अपने पॉइंट्स को स्ट्रक्चर दोगे। एंड कंक्लूजन में क्या करोगे, आप बताओगे कि ऑथर ने ये कहा था, इसमें ये चेंजेस हैं, इस इस तरह से ये इस इस तरह फ़ायदा देता है। तो आपके बेसिक ये इंट्रोडक्शन, समरी, एनालिसिस, कंक्लूजन ये आपके पॉइंट्स होते हैं कि आपने कैसे लिखना है। स्किल्स क्या चाहिए होती हैं, ऑब्जर्वेशन चाहिए होती है। ऑब्जर्वेशन क्या है कि चीज़ों को नोटिस करना, एबिलिटी टू नोटिस और प्रेडिक्ट अपॉर्चुनिटीज़, कि क्या क्या अपॉर्चुनिटीज़ है, मैं कैसे कैसे इसको सॉल्व कर सकता हूँ, एनालाइज करना, गैदर करना, फिर उसको समझना, फिर उससे अपनी रेलिवेंट चीज़ें निकालना, रेलिवेंट को मिटा देना, इन्फ्रेंस, उससे फ़ायदा निकालना कि क्या ये मेरे एक्सपीरियंस के साथ मैच होता है, क्या मेरी ज़रूरत के साथ मैच है, फिर उसको शेयर करना अपने ग्रुप मेंबर से, अपनी इंडिविजुअलिटी से, अपने आइडियाज़ को एक्सचेंज करना कि मुझे ये ये मिला है, मैं इसको इस तरह कर रहा हूँ, तो उनके भी आइडियाज़ को अंदर काउंटर करना और फिर उन सब चीज़ों को मिक्सअप करके कम्युनिकेट करके उस प्रॉब्लम का हल निकालना। उसको हल कैसे निकालते हो, गैदर, एनालाइज, कम्युनिकेट करके, आइडेंटिफाई, ट्रबल शूट करके। जो ये आपकी स्किल्स होती हैं, observation, analysis, inference, communication and problem solving, कि आप किस तरह एक चीज़ को क्रिटिकली एनालाइज कर सकते हो। थिंग्स आपने क्या क्या नहीं करना, आपने मीनिंगलेस बातें नहीं करनी, मतलब आपके काम की चीज़ नहीं है और आप फिर भी उसे लिख रहे हो। डोंट यूज़ क्लिचेस, ये मैंने आपको पहले बताया था, क्लिचेस आपके पास क्या होती हैं कि इस तरह के रिएक्शन, इस तरह के फ्रेजेस, इस तरह के एडवर्ब्स, वो प्रोवर्ब्स यूज़ नहीं करने के जो आपकी ऑफिशियल राइटिंग, फॉर्मल राइटिंग को इनफॉर्मल कर दे। फिलर वर्ड्स नहीं यूज़ करने, लाइक जैसे हम बेसिकली, एक्चुअली, इफेक्चुअली, इस तरह के, रियली, इस तरह के वर्ड्स नहीं यूज़ करने के जो आपके जो है इनफॉर्मल बिहेवियर को शो करें। आपने रिपीटेशन नहीं करनी, वोकैबुलरीज की, वर्ड्स की ज़्यादा नहीं करनी, वेस्ट अपने कोटेशन वेस्ट नहीं करने, लाइक जहाँ ज़रूरत है वहाँ यूज़ करना है। अपने टॉपिक से परे नहीं हटना, अपने टॉपिक पे रहना है और कंक्लूजन्स को लिखना सीखना है। जनरलाइजेशन नहीं करनी, मतलब आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू दे रहे हो लेकिन आप सब पे उसे एग्जैजरेट कर रहे हो, इस तरह नहीं करना। आपने रीडर का डायरेक्ट पर्सनल प्रोनाउन यूज़ नहीं करने, आपने थर्ड लेटर यूज़ करना है।
स्लैंग लैंग्वेज नहीं यूज़ करनी, कॉन्ट्रैक्टर्स नहीं यूज़ करने, कॉन्ट्रैक्चर्स शॉर्ट फॉर्म नहीं यूज़ करनी, फुल वर्ड लिखना है। प्रिपरेशंस को जैसे हम मैसेजेस में प्रेप लिख देते हैं, इस तरह नहीं लिखना, फुल प्रिपरेशंस लिखना है। मैडम को मैम लिखते हैं, मैम नहीं लिखना, मैडम लिखना है। इस तरह आपने फुल वर्ड्स यूज़ करने हैं, अपने टॉपिक पे रहना है, आपने जो है कॉपी नहीं करना फुली मटेरियल, आपने प्रॉपर स्ट्रक्चर ऑर्गेनाइज करनी है, प्लेजरिज्म नहीं करना है। प्लेजरिज्म क्या होता है, दूसरों का मटेरियल उससे विदाउट परमिशन कॉपी नहीं करना है। अपने और सपोर्टिंग क्लेम विद जिसके एविडेंस नहीं है वो वाले आपने आइडियाज़ नहीं लिखने, और प्रूफ रीडिंग के बगैर बिल्कुल नहीं काम करना आपने। ये सब चीज़ों का आपने ख्याल रखना है जब आप क्रिटिकली एनालाइज कर रहे हो। प्रोज क्या होता है, कॉन्स। प्रोज होते हैं पॉजिटिव और एडवांटेज, मतलब एक चीज़ पढ़ के आपको पॉजिटिव चीज़ें दिख रही हैं तो वो आपको क्या प्रोज है, और एक चीज़ पढ़ के आपको नेगेटिव दिख रही है वो कॉन्स है। लाइक फ़ोन के प्रोज भी हैं कॉन्स भी हैं। फ़ोन के प्रोज क्या हैं कि फ़ोन हमें एक फ़ौरन किसी से कॉन्टैक्ट करने में हेल्प आउट करता है, फ़ोन से हमें दुनिया में जो भी चीज़ है फ़ौरन मिल जाती है, अपडेशन अपडेट होते रहते हैं टाइमली। उसके बाद फ़ोन हमें क्या करता है, हमें चीज़ें अच्छी बेहतर, हम अपने प्यारों के साथ अटैच है। कॉन्स क्या है उसके कि इस पर हम नेट यूज़ करते हैं, हम गलत एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व हो जाते हैं, हम स्टडी टाइम पे नहीं करते हैं, हम इधर उधर ज़्यादा ध्यान देते हैं, हम फ़ोन की एडिक्शन, तो वो सब कॉन्स है कि नेगेटिव एस्पेक्ट क्या है एक चीज़ के, ठीक है। जैसे एडवांटेजेस, डेमोक्रेसी क्या है, अब डेमोक्रेसी के पॉजिटिव एंड कॉन्स क्या है। डेमोक्रेसी के एडवांटेजेस हैं कि सब लोगों को इज्जत मिलती है, अकाउंटेबिलिटी, हर बंदा अपनी किए हुए के जवाबदा होता है, सिटीजनशिप लोगों को उसके हक मिलते हैं, और ये सारी चीज़ें। डिसएडवांटेजेस में क्या है कि आप डिसीजन मेकिंग प्रोसेस स्लो होता है, क्यों? क्योंकि हर बंदे के पास कोई ना कोई अथॉरिटी होती है और वो फिर इस तरह आपके पास एक मेन बंदा जो है वो उसको डील कर रहा होता है, फेवरेटिज्म ज़्यादा हो जाता है कि मैं इसका ये करूँगा, पॉलिटिकल टर्न ऑल ज़्यादा हो जाता है। इसी तरह आपके पास इंटरनेट के प्रोज क्या है कि कम्युनिकेशन आसान है, सोशल सर्कल इंस्ट्रिक्ट हो जाता है, आप ग्लोबली पूरी दुनिया में बैठे, घर पे बैठे पूरी दुनिया के साथ कॉन्टैक्ट कर सकते हो, नई करियर जैसे आपको ऑनलाइन वर्किंग की अपॉर्चुनिटीज़ हैं। लेकिन इसके कॉन्स के साइबर क्राइम, लोग जो हैं वो हैकिंग वगैरह, प्राइवेसी नहीं रहती और बुलिंग शुरू कर देते हैं। सोशली लोग एक दूसरे आमने बैठे सामने बैठे शख्स से बात नहीं करते लेकिन फ़ोन में रहता है, सोशल डिपेंडेंस हो जाती है, इंटरनेट एडिक्शन। तो ये सब क्या है, एक चीज़ के पॉजिटिव पहलू और एक चीज़ का नेगेटिव पहलू, इसको हम क्या कहते हैं, प्रोज एंड कॉन्स कहते हैं। Critical analysis की आपको एक ओवरऑल है कि एबिलिटीज़ क्या हैं, डिसअपॉइंटमेंट्स क्या हैं। तो आज के टॉपिक में हमने पढ़ना था बेसिकली कि Critical Analysis क्या है, उसकी टेक्निक्स क्या हैं, बेसिक दो टेक्निक हैं, उन टेक्निक्स के अंदर टेक्निक्स हैं कि कैसे की जा सकती है बेहतर, स्टेप्स पढ़े, पर्पस क्या थे, एनालिसिस करते कैसे हैं, किस तरह लिखना है, स्किल्स क्या क्या हैं, क्या चीज़ें अवॉइड करनी है और प्रोज एंड कॉन्स क्या हैं। होप सो आपको ये समझ आया होगा। इसमें जो चीज़ आपको समझ ना आए उसके लिए आप कांटेक्ट कर सकते हैं। Thank you.